तो चलिए आज आपको फिर जेकों नए जान का डॉर्मेंट बताने वाले हैं क्योंकि जैसे कि हमारे पास यह देखिए थोड़े-थोड़े कलर सभी बच जाते हैं तो इनी से मैं आपको बहुत ही प्याराशा डॉर्मेंट बनाना बताऊंगी क्योंकि किसी में भी यह यूज नहीं होते हैं तो इसलिए मैं यह देखी थोड़ा-थोड़ा कलर सभी में बचा हुआ है तो इसी से मैं बहुत ही प्याराशा डॉर्मेंट बनाना बताऊंगी जो बनाने में बिलकुल हीजी है जिसे आप थोड़े-थोड़े कलर आपके पास तो आप उन्हें यूज कर सकते हैं तो आप इसे पुरानी चुन्नी और साडी में भी बना सकते हैं और देखिए किसी भी तरह से इसको आप यूज भी कर सकते हैं जैसे कि आप थालपोस की जगा या पूजा आसन की तरह या टेवल मैट की जगा किसी भी तरह से यूज कर सक क्योंकि यह थोड़े थोड़े कलर हमारे पास बच जाते हैं तो यह इसी तरह से काम आते हैं तो आप इस तरह से इन्हें यूज़ कर सकती हैं यह देखिए तो यहां पर दो तीन चार पांच ऐसे ही मैं आपे अपना 26 फंदा ले लेती हूँ आपको जितना बड़ा चाहिए आप अपने हिसाब से फंदे डालके इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं तो आईए हम 26 फंदे डालके कंप्लेट करते हैं मैंने 26 फंदा यहां पर डाल लिया है और देखिए यहां पर सबसे पहले हम अपनी एक सलाई बनाएंगे यह देखिए आपको जितना बड़ा चाहिए आप अपने हिसाब से फंदे डालके इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं प्लीज आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेश करें ताकि आपके पास मेरी वीडियो के नोटिपी किसन पहुंच सकें यह देखिए इससी क्या है कि जो भी आपके पास कलर बज जाते हैं उन्हें आप इस तरह से यूज कर सकती हैं और बहुत ही प्यारा सा ये टेवल मेट बना सकती है ये देखिए आप इसी पुरानी चुन्या और साड़ी में भी आसानी से बना सकते हैं तो यहाँ पे मैंने पूरी सलाई को बना लिया ये देखिए यहाँ पे एक सलाई हमने बना ली अब यहीं से हमारा इसमें डिजाइन बनेगा तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे दो फंदों को अपना आउटलाइन के लिए ब्लैक कलर से ही बनाएंगे और यहाँ से हम अपना इसमें कलर एड़ करेंगे तो कोई भी कलर आप एड़ कर सकते हैं ये देखिए बहुत ही सिंपल सा है बिगनर्स भी आराम से इसको इजी तरीके से बना सकते हैं ये देखिए 20 21 22 तो देखिए यहां पर मैंने 22 फंदा बना लिया है दो लास्ट के छोड़ दिये हैं और दो फंदे इधर आउटलाइन के लिए बना लिये हैं सीधी सलाई में आपने कुछ नहीं करना है सीधी सलाई को आप ऐसे ही पूरा उल्टा उल्टा बना के कंप्लिट करेंगे तो देखिए यहां पर जो यह फंदा एक बार आपको दिखा देती हूं सीधी सलाई को कैसे बनाएंगे यह देखिए सब ही फंदों को इस तरह से उल्टा उल्टा बना लेंगे यह देखिए इस तरीके से यह देखिए पहुत सिंपल सा है बनने के बाद यह बहुत ही खुबसुरत भी लगेगा इसको पीछों करेंगे और यह वाले धागे को हम आगे लाएगे एक फंदा हम इसमें इस तरह से उल्टा बनायेंगे पीछों करेंगे इस लाश्ट वाले फंदे को इस तरह से सीधा बना लेंगे एक ही साइट से हम इसको बनाएंगे तो देखे इस साइट से हम इस फंदे को ऐसे उतारेंगे तो यह दो फंदा ब्लैक से और फिर अपना सभी फंदा ओरेंज से और लाश्ट के ओरेंज कलर के दो फंदे फिर से छोड करेंगे तो यहां पर इस तरह से हम इसको बनाते हुए कम्प्लिट करेंगे यह देखिए कि दो-दो फंदा छोड़ते हुए यह देखिए दो-दो फंदा मैंने फिर से छोड़ दिया औरेंज कलर का यहीं से टन हो जाएंगे और सीधी शलाई को जो जैसा फंदा है उसी कलर से हम बना लेंगे देखिए मैंने सीधी शलाई बना ली फिर से मैं उल्टी शलाई पर हूँ तो यहां पर यह ब्लैक कलर के दो फंदे हम आउटलाइन के लिए बनाएंगे और बाकी का हमने ऐसे ही दो-दो फंदे छोड़ते हुए हम इसको पत्ती को कम्प्लिट करेंगे यह देखिए लाश्ट के फिर से दो फंदे मैं छोड़ूंगी हर बार हमने दो-दो फंदे छोड़ते हुए ही इसको बनाना है यह देखिए लाश्ट के मैंने फिर से दो फंदे छोड़ दिये यहीं से पलड़ जाएंगे और सीधी सलाई को सीधा-सीधा बनाके कम्प्लिट करेंगे एकी सीधी सलाई बना ली है ऐसे ही हम अपना दो फंदा बलैक से बनाएंगे आउटलाइन के लिए और बाकी के बीच वाले फंदे और इनसे बनाएंगे दो-दो फंदे छोड़ते हुए तो हर बार हमने दो-दो फंदा छोड़ना है ऐसे ही तो इसको बनाना बिल्कुल एजी है तो चलिए ऐसे ही दो-दो फंदा छोड़ते हुए यह वाली पत्ती कम्प्लिट करते हैं जब हम दो-दो फंदा हर सारा अपना ओरेंज वाला छोड़ लेंगे यह देखिए फिर से मैंने दो-फंदे छोड़ दिया और यहीं से सलाई को पलट जाएंगे तो बाकी के फंदे और यह भी छोड़ लेते हैं ऐसे ही दो-दो करके और इसके बाद फिर दिखाते हैं देखिए फ्रेंज मैं यहां पर लाश्ट तक आ गई हूँ यह देखिए चार फंदे अब भी बाकी हैं मेरे पास यह देखिए इस तरीके से अब हम यहां पर दो फंदे ही बनाएंगे अब दो लाश्ट के फिर से छोड़ दिये अब इने भी हम ऐसे ही छोड़ेंगे दो फंदों को भी यह देखिए पीछे दागा करेंगे और इस वाले दागे को आगे लाएंगे इस साइड से मैं इस फंदे को ऐसे बना रही हूं सीधा करके ताकि अच्छे से किनारी हमारी यहां पर आउटलाइन बन सके तो यहां पर भी यह दो फंदे छोड़ने बाकी हैं इस से पहले हम यहां पर दो ही फंदा यह ब्लू वाला ही बनाईन च्रिप बीलू वाला ही बनाया है और ओर अरैंज के मैंने सबीफंदे छोड़ दिये यह रेखिए इस तरीके से तो यहाँ पर सभी फंदा मैंने छोड़के complete कर ली है इस पत्ती को अब यह रेखिए इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर जो भी छोड़े हुए सभी फंदों को हम इस ब्लो कलर से ही सभी को बना लेंगे इसको एक बार ऐसे दवा लेंगे यह देखिए बना लेंगे कि तो यहां पर देखिए कि है कि सभी फंदों को बना रहे हैं कि बहुत ही सिंपल सा है गाइज दो दो फंदे छोड़ते हुए इसको प्यारेशे दोल्मैट को आप बना सकते हैं असानी से अब यह रेखिए सभी फंदों को मैंने यहां पर बना लिया और यह दो ब्लैक के जो फंदे हैं इन्हें हम छोड़ देंगे क्यूंकि यहां पर ज्यादा बड़ा हॉल नहीं बने क्यूंकि हमें अभी यहां पर यह ब्लो कलर से दो सलाईया बनानी बाकी है तो एक यह बन रही है दूसरी और इसी तरह से बनाएंगे क्यूंकि हमने यहां पर जो बनाई है एक सलाई बनाई है यहां पर जो बनाएंगे हम दो सलाईयां बनाएंगे क्यूंकि लास्ट में जो हम पूरा डोलमेट बनाते हुए आएंगे तो यहां पर भी एक और सलाई आ जाएगी उसके ब यहां पे भी हमारी लाश्ट में जो बनाते भी आ जाएंगे तो दूसरी सलाई भी इसी तरह से आ जाएगी तो देखिए अब यहां पे हम अपना इसमें कि यह देखिए दो फंदा आउट लाइन के लिए बना लेंगे और इस दागे को चाहे तो आप कट कर सकते हैं और देखिए यहां से अब हम अपना वैसे ही जैसे मैं आपको सुरुवास से बताई हूँ वैसे ही हम अपना इसमें यह वाला कलर एड़ कर लेंगे यह देखिए और add करने के बाद हम दो दो फंदे फिर से छोड़ेंगे तो यहां पे हम सभी color उनको ऐसे ही use करेंगे एक एक पत्ती हर color से हम बना लेंगे क्योंकि हमारे पास जो color बचे हुए हैं वो थोड़े थोड़े color है तो सभी से हम एक एक कली बनाके ऐसे ही complete कर लेंगे और देखिए यहां पे जो मैंने दोशरी शलाई बनाई वो last के फंदे भी दोनों बना लिये थे तो देखिए यहां पे last के फिर से दो फंदे छोड़ देंगे और यहीं से सलाई को पलट जाएंगे तो आईए मैं इसको ऐसे ही बनाते हुए थोड़ा सा complete कर लेती हूँ उसके बाद आपको फिर दिखाती हूँ दो-दो फंदे छोड़ते हुए जैसे orange के बताए हैं वैसे ही हम इससे बताएंगे आप वैसे ही करने हैं फिर दो सलाईया ऐसे ही black से बनानी है सभी फंदे छोड़ने के बाद तो देखी फ्रेंज मैंने यहां पर इतनी कलिया अपनी बना ली है एक दो तीन चार पांच छे और साथ में हम बना रहे हैं और बाकी की भी ऐसे ही बनाके complete करेंगे तो देखी यहां पर इस तरह से हमारा यहां पर मैंने औरेंज से start किया फिर अपना यह लगा है फिर white फिर yellow और फिर ऐसे ही हम सभी color को एक ही color सभी में लगाते हुए जा रहे हैं तो बाकी का भी ऐसे ही बहुत ही प्यारा सा हमारा बनके आ रहा है यह और बहुत ही easy है बनाने में आप इसे पुरानी चुनियों और साड़ी से भी आराम से बना सकते हैं अब यह देखिए फिर से last के दो फंदे छोड़ेंगे ऐसे ही छोड़ते हुए इसको यहां पर complete कर ल लाश्ट के हम दो फंदे फिर से छोड़ेंगे तो बाकी का भी मैं ऐसे ही complete कर लेती हूं जैसे मैंने आपको एक पत्ती बना करके यह देखिए लाश्ट के फिर से दो फंदे छोड़ें जैसे मैंने आपको यह वाली पत्ती बताई है और यह शुरूबात कर दी थी इसकी ऐ चलिए कर लेते हैं तो देखिए इतना इसमें हमने बना लिया है और यहां पर यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो दो पतियां और हमारी ऐसे ही बनेंगे यहां पर यह दस पतियों का बनके आपका complete होगा तो देखिए सबी color की मैंने अलग-अलग पतिया बनाई हुई है अभी दो color और बाकी हैं लगाने इसमें हम इन दोनों color को भी add करेंगे अभी यह देखिए तो यहां पर दो कली बाकी हैं बनानी तो यहां पर दस कली का यह बनके बहुत ही प्यारा सा complete हो जाएगा और काफी सुन्दर लग रहा है यह देखिए और बनाना त थोड़ा सा भी haul बचता है वो हमारा सिलाई के साथ बंद हो जाएगा तो यहां पर कुछ भी पता नहीं चलेगा तो देखिए बहुत ही प्यारा सा ही यहां पर ज्यादा बड़ा haul नहीं हुआ है तो काफी सुन्दर हमारा डोर्मेट लग रहा है तो आईए हम दो पती भी ब बनाके यहां पर इसी तरह से कंप्लेट कर लेते हैं